बालू और कीर्ति उन्हें और कोई जगह न मिलने के कारण गांव के एक कोने में बहुत समय से खाली पड़े एक शौचालय में रहने लगे थे। वहीं रहते हुए गांव में सफाई का काम किया करते थे। एक दिन बालू ने कीर्ति से कहा,
दीदी, भला और कितने दिन तक हम यहीं पर ऐसे टॉयलेट में जिएंगे? हमारा कोई घर नहीं होगा क्या? ना जाने और कितने दिनों तक हमें यहाँ शौचालय में जिंदगी गुजारनी होगी।
भाई, हमारे माता पिता नहीं है ना, इसलिए हमें ये सब कुछ तो सहना ही पड़ेगा। तब तक हम जहाँ भी काम कर रहे हैं वहाँ ये पता न चले कि हम शौचालय में रहते हैं।
ठीक है दीदी, मैं किसी को नहीं बताऊंगा, लेकिन बहुत समय से मैं इसी पल का इंतजार कर रहा हूँ कि हमारे भी हालात सुधर जाए।
भाई, मैं भी इसी पल का इंतजार कर रही हूँ जब हमारा भी एक बहुत अच्छा सुंदर सा घर होगा।
दीदी, ये ज़रूरी नहीं है कि हम कितनी मेहनत कर रहे हैं और हम क्या काम कर रहे हैं। बस कुछ ऐसा करें कि हमें बहुत पैसे मिले, जिससे हम अपना अच्छा सा घर बनाकर वहाँ पर चले जाए और इस शौचालय से हमें मुक्ति मिले।
तो सही कह रहा है भाई, हम चाहे जितनी भी मेहनत कर ले, पर जहाँ तुम काम करते हो वहाँ तुम्हें कम पैसे मिलते हैं। अगर वो देना भी चाहे तो तुम्हारी उम्र देखकर रुक जाते हैं।
हाँ दीदी, काम तो सबसे एक जैसा कराते हैं, पर जब पैसे देने की बारी आती है तब कहते हैं कि तुम तो अभी बहुत छोटे हो, भला तुम्हें पैसों की क्या ज़रूरत। ऐसे करके थोड़े बहुत पैसे देकर भेज देते हैं। वो पैसे तो हमारे खाने पीने में ही खर्च हो जाते हैं। और तुम्हारी बात की जाए तब तो वो और भी बुरा। तुम तो दिन भर धनवान लोगों के घर काम करती हो, फिर भी तुम्हें मिलता कितना है? किसी मंदिर के बाहर बैठे भिखारी को जितने चिल्लर मिलते हो बस उतने। कभी कभार किसी त्योहार में या साल में एक बार पहन पहन कर पुराने हो चुके कपड़े देकर ऐसे जताते हैं जैसे बहुत बड़ा उपकार किया हो।
हाँ भाई, पर हम कर भी क्या सकते हैं? इसके अलावा और कुछ काम कर भी तो नहीं सकते। अगर हम करना भी चाहे तो हमें काम कोई देता नहीं है। इसीलिए इस समय हमें मान की जरूरत नहीं, बल्कि पैसों की जरूरत है। पेट भरना ज्यादा जरूरी है। अब चलो काम पर चलते हैं, वरना हमारे मालिक देर से आने पर हमें डांट लगाएंगे। इस तरह कीर्ति धनवान लोगों के घर काम करते हुए बचा कुचा खाना लेकर आया करती। कभी कभार मिलने वाले उन चंद पैसों की आस में काम करने लगी। उसी तरह बालू भी जो काम वो कर पाता करते हुए पैसे कमा रहा था। इस तरह दोनों अपने हिस्से की मेहनत करते हुए उसी शौचालय में रहने लगे। उनका जीवन यूं ही उस शौचालय में व्यतीत हो रहा था। एक दिन कीर्ति घर आकर बालू से कहने लगी,
बालू, आज हमारे मालिक के घर पर कोई दावत हुई थी, जहाँ पर बचे हुए सब्जियां उन्होंने मुझे दे दी। कम से कम आज हम दोनों पेट भर खाना खा सकते हैं।
ऐसा सोचकर बालू और कीर्ति चावल और सब्जी बनाकर खाने वाले थे। इतने में बालू ने कहा,
दीदी, तुमने इन लाई हुई सब्जियों से बहुत अच्छी साग बनाई है, पर इस शौचालय की बदबू हम यहाँ पर कैसे खा सकते हैं दीदी? तुम ही बताओ।
पर इस समय हमें सर छुपाने के लिए इस मुफ्त की जगह के अलावा और कोई जगह नहीं है बालू। और तो और अगर हम गांव में जाकर किसी से आसरा मांगने की कोशिश भी करें तो हमें डांट कर चिढ़ने वाले लोग ही बहुत है, मदद करने वाला कोई भी नहीं। ऐसे कीर्ति ने समझाया। फिर उन दोनों ने वहीं पर बैठकर उस बदबू को सहते हुए खाना खा लिया। इस तरह कई दिनों तक वो दोनों एक अच्छे घर की आस में और अपने परिस्थिति के बारे में सोचकर दुखी हो रहे थे। यूं ही कई दिन बीते। कीर्ति और बालू ने दिन रात जी तोड़ मेहनत कर कुछ पैसे अपने लिए बचा कर रखे। तब बालू ने कीर्ति से कहा,
दीदी, इतने दिनों से हम अपना पेट काट कर दिन रात मेहनत कर बहुत सारे पैसे इकट्ठा किए हैं ना, क्यों ना हम उन पैसों से अब अपना कोई काम शुरू करें?
भाई, मैं भी यही सोच रही थी। अपने आसपास बहुत सारी दुकानें हैं, पर कहीं भी फल की दुकान नहीं है। क्यों ना हम दोनों एक ठेला लगाए जिस पर बहुत सारे फल बेचने लगे। हमारे फल बहुत बिकेंगे। क्या तुम्हें मेरा सुझाव अच्छा लगा बालू? तब बालू ने कहा,
दीदी, तुम्हारा सुझाव तो हमेशा बढ़िया ही होता है। हम कल ही ठेला लाकर उस पर फल बेचा करेंगे, ठीक है ना दीदी?
ऐसे दोनों ने तय किया। फिर अगली सुबह और जैसे तय किया था, दोनों ने ठेले पर फल बेचने शुरू किए। ग्राहक आकर फल खरीद रहे थे।
दीदी, हमने अपने सारे पैसे इन फलों को लाने में खर्च किए। पहला दिन ही क्यों ना हो, पर हमारा ये सुझाव काम कर गया। फल तो अच्छे से बिक रहे हैं।
हाँ भाई, हमारी इतने दिनों की मेहनत आज रंग लाई है। यूं बात करते करते बालू ने कहा,
दीदी, मुझे चक्कर आ रहे हैं, मैं अब और थोड़ी देर नहीं खड़ा रह सकता।
यूं कहते कहते वो अचानक गिर पड़ा। कीर्ति तुरंत उसे अस्पताल ले गई। डॉक्टर ने कीर्ति और बालू दोनों की जांच की। जांच से पता चल रहा है कि कई दिनों से तुमने ठीक से नहीं खाया और जहां तुम रह रहे हो वहां के कुछ अनदेखे वायरस तुम्हारे शरीर के अंदर जाकर तुम्हारे कई अंगों को खराब कर रही है। तब कीर्ति ने कहा, तो अब हम क्या कर सकते हैं डॉक्टर? ऐसे कीर्ति ने पूछा। तुम दोनों को जिस इलाज की जरूरत है वो यहीं अस्पताल में हो सकती है, पर इस इलाज में ज्यादा खर्च नहीं होगा। डॉक्टर के ऐसा कहने पर कीर्ति और बालू ने अपना ठेला बेच दिया और उन पैसों से अस्पताल में दाखिल हुए। उनके लाए हुए पैसे उनके इलाज में काफ़ी नहीं थे, इसीलिए उनको फिर से कर्ज करना पड़ा। इसी वजह से उन्होंने फिर से मेहनत कर पैसे कमाने की सोची।
इसलिए फिर से कीर्ति घरों का काम करने लगी और बालू वेल्डिंग का काम करने लगा। अब वो दोनों इसी आस में जी रहे थे कि उनका कभी घर बनेगा भी या नहीं। कहीं किसी गांव में रमेश और चंद्रिका नाम के गरीब पति पत्नी रहा करते थे। उनके कीर्ति और बालू नाम की दो संतान थी। वो दोनों ही बहुत भुक्कड़ थे। हर समय कुछ न कुछ खाया करते थे। जब खाना नहीं खाते तो इतनी शरारत करते कि उनके गरीब माता पिता के होश उड़ जाते थे। इसलिए माँ चंद्रिका हमेशा घर पर पापड़ और चकोड़ियाँ बनाकर रखा करती थी। रमेश कूली का काम किया करता था और चंद्रिका घरों में काम करती थी। इस तरह वो दोनों मिलकर जितना कमा पाते उसी में अपने बच्चों की परवरिश कर रहे थे। एक दिन टीचर शारदा जब कक्षा में पढ़ा रही थी, तब बालू चर चर करते हुए चकोड़ियाँ खा रहा था। उस आवाज़ को सुनकर शारदा टीचर ने पढ़ाई रोककर बालू के पास जाकर देखा। वो चकोड़ियाँ खा रहा था। बालू ने चकोड़ियाँ खानी रोक दी और खड़ा हो गया।
टीचर, आप ऐसे मत देखिए, मुझे नजर लग जाएगी। पहले से ही मेरा बहुत छोटा सा पेट है।
उसकी ये बात सुनकर उसके सहपाठी जोर जोर से हंसने लगे। जैसे ही टीचर ने आंख फाड़कर देखा, सभी चुप हो गए। ये तुम्हारी क्लासरूम है, घर नहीं। इस तरह मशीन की तरह मुंह चलाते रहोगे तो मैं कैसे पढ़ाऊंगी, बोलो।
टीचर, आप इतना भी नहीं जानती मुंह से। वो वहाँ ब्लैक बोर्ड है ना, उस पर लिख कर बताइए, या फिर अपनी छड़ी है उससे डांट कर सिखाइए। इतना भी नहीं पता टीचर को, सब मुझे ही बताना पड़ता है।
ऐसा कहकर उसने तुरंत चकोड़ी मुंह में रखी। कक्षा के सारे बच्चे अपनी हंसी को रोक नहीं पाए। इससे आग बबूला हुई टीचर अपने हाथ में रही छड़ी को दिखाते हुए कहती है, एक और बार किसी की हंसी सुनी तो मार पड़ेगी। साइलेंट। पूरी कक्षा साइलेंट हो जाती है, पर बालू के मुंह से चकोड़ी की आवाज आने लगी थी। टीचर की समझ में नहीं आ रहा था कि उसे कैसे कहे।
क्या हुआ टीचर, ऐसे क्यों देख रहे हो? आपको भी चकोड़ी चाहिए?
जब तक मेरी कक्षा पूरी नहीं होती तुम बाहर खड़े रहो, जाओ। बालू ने चुपचाप अपना चकोड़ी का डब्बा उठाया और कक्षा के बाहर चले गया। ठीक उसी समय घर से बाहर निकलकर खड़े रमेश के पास उसकी पत्नी चंद्रिका आती है। क्या हुआ जी, आप अभी तक यहीं खड़े हो? जाइए, जाकर स्कूल में बड़े सर से मिल आइए। उनके बुलाने पर भी नहीं जाओगे तो अच्छा नहीं लगेगा। वैसे भी अपने बच्चे उस स्कूल में अभी तक पढ़ रहे हैं, ये उन्हीं बड़े सर की वजह से हैं। और हाँ, जाते जाते उनकी पसंदीदा शहद भी ले जाना। वैसे तुम्हें क्या लगता है क्यों बुलाया होगा उन्होंने? हाँ, किस लिए बुलाया होगा? लगता है आपके लिए कोई लड़की ढूंढी होगी। जाइए शादी करके आइए।
अच्छा, तो तब तुम कहाँ रहोगी? क्या मतलब है आपका? क्या सच में उस बड़े सर ने आपको शादी के लिए बुलाया है? हाँ, चेहरा देखो अपना। अब तुम कोई कुंवारे रमेश नहीं रहे, दो बच्चों के बाप हो। अपने बच्चों की शरारत की वजह से बुलाया होगा उन्होंने। जाकर उन्हें शहद भी दे आइए, बाकी वो देख लेंगे। चंद्रिका की कही बात मानकर रमेश शहद की बोतल लिए स्कूल चला गया। अपनी अपनी कक्षा के बाहर खड़े होकर कीर्ति और बालू चकोड़ी खाते हुए बात कर रहे थे। तब कीर्ति ने कहा, क्या बात है बालू, चकोड़ी खा रहा था इसलिए टीचर ने बाहर भेजा तुझे?
हाँ दीदी, तुम भी तो इसलिए बाहर आई हो ना।
इस तरह वे दोनों बात कर रहे थे। दूसरी ओर रमेश ने शहद का डब्बा टेबल पर रखा। हेडमास्टर सुंदर ने तपाक से शहद का बोतल नीचे रख लिया। फिर कीर्ति और बालू के चकोड़ी की आवाज करने वाली बात और क्लास में शरारत करने वाली सारी बात बताई। सर, आप उनकी हरकतों को अनदेखा कर दीजिए ना। इस तरह विनती करने पर वो मान गया। सुंदर और रमेश वहां से निकलकर क्लास के बाहर खड़े होकर चकोड़ी खा रहे बच्चों के पास आए। रमेश बाहर खड़े बच्चों के साथ जब बात कर रहा था, उसी समय सुंदर भी कक्षा में जाकर टीचर से बात कर रहा था। कुछ समय बाद शारदा टीचर बाहर आई और बालू और कीर्ति को क्लास के अंदर आने के लिए कहा। इस तरह दिन मस्ती में गुजर रहे थे। एक दिन उस गांव में चमन लाल नाम का एक आदमी अपने ही नाम से चमन लाल पानीपुरी का ठेला लगाता है। उसका मुन्ना लाल नाम का एक बेटा था। हर दिन चमन लाल अपने ठेले पर पानीपुरी का चैलेंज लगा था, जिससे वो बहुत पैसे कमाया करता था। जो भी उसके बेटे मुन्ना लाल से पानीपुरी ज्यादा खा पाता, उसे दस हजार का इनाम रखा था उसने। जिन लोगों को पानीपुरी खाने में बहुत रुचि थी, वे सभी आकर उस चैलेंज में हिस्सा लिया करते। कुछ लोग वहां पर आए, पर वे सभी मुन्ना लाल से हार गए। उन सारे पैसों को चमन लाल अपने बक्से में जमा किया करता। किसी तरह पानीपुरी चैलेंज के बारे में पता चले कीर्ति और बालू उस ठेले के पास आ जाते हैं। पहले कीर्ति और मुन्नालाल इस पानीपुरी चैलेंज में हिस्सा लेते हैं। दोनों ने पानीपुरी खानी शुरू की। एक से बढ़कर एक दोनों पानीपुरी खाने लगे। आखिरकार कीर्ति इस चैलेंज में जीत गई। पैसों के नुकसान होने पर चमन लाल उदास हुआ, लेकिन फिर से वो अगले चैलेंज के लिए तैयार रहा। इस बार बालू ने हिस्सा लिया। हर कोई बालू के नाम पर ही चैलेंज लगा रहा था। बहुत देर से पानीपुरी के लिए जी ललचाए बालू ने गपागप सारे पानीपुरी खा लिए। इस बार भी मुन्नालाल हार गया। इस हार की वजह से उन्हें अपना ठेला उठाना पड़ा। उन्होंने जीती हुई रकम अपने माता पिता को दी। वे दोनों बहुत खुश हुए।